आज है मेरे पास मेरी ही Tata Altroz XM petrol के अंदर, जो बी एस सिक्स का फेज सेकेंड वेरिएंट है। XM वेरिएंट में हमको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं और आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक ही चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये बिल्कुल स्टॉक कंडीशन में है मेरे पास गाड़ी। अभी मैंने एक भी एक्सेसरीज़ ना ही शोरूम से लगवाई है, ना ही आफ्टर मार्केट करोल बाग से लगवाई है या कहीं से भी लोकल मार्केट से। तो आपको मैं स्टॉक कंडीशन में इसका एक इन डेप्थ रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाला हूँ Tata Altroz XM 1.2 petrol के अंदर। से चाबी में हमको लॉक अनलॉक और हेडलैम्प का बटन देखने के लिए मिलता है, फोल्ड वाली हमको की देखने के लिए मिलती है इसके अंदर। और जैसे ही मैं गाड़ी को अनलॉक करता हूँ तो O R V M fold unfold lock और अनलॉक करने पे साथ ही में होते हैं। और ये फंक्शन सिर्फ XM वेरिएंट से स्टार्ट होता है। XE अगर आप बेस वेरिएंट लेंगे तो आपको ये फीचर नहीं मिलेगा, आफ्टर मार्केट आप इसमें इंस्टॉल करा सकते हैं। फ्रंट लाइन की तरफ, फ्रंट लाइन में हम अगर दिखाएं तो आपको यहाँ पर लो हाई बीम हेलोजन देखने के लिए मिलती हैं और साथ ही में इंडिकेटर यहाँ पे दिया गया है। और जो फॉग लैंप है ये हम आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। XE और XM में हमको ये नहीं आते कंपनी से। अगर आप लोकल आफ्टर मार्केट लगवाएंगे तो 4000 से 4500 के बीच में ये हमको इंस्टॉल होके मिल जाएंगे लोकल वन ईयर की वारंटी के साथ। लेकिन जो ओरिजिनल टाटा के मिलेंगे वो आपको करीब आठ से पचासी सौ के बीच में मिल जाएंगे। फ्रंट्स में यहाँ पे हमको हॉर्न दिया गया है, एयर इनटेक के लिए ग्रिल दी गई है और टाटा का लोगो, नीचे भी एयर इनटेक के लिए थोड़ी सी जगह दी गई है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे हमको क्रोम की फिनिश दी गई है और ये जो स्टील रिम है इसके साथ व्हील कैप सिर्फ XM वेरिएंट से मिलने स्टार्ट होते हैं। अगर हम टायर साइज़ की बात करें तो MRF का टायर मिलता है कंपनी से ही और tyre size one eighty five sixty R सोलह इंच के स्टील रिम के साथ ये हमको XM वेरिएंट के अंदर मिलते हैं। और फेंडर लाइन पे बेस वेरिएंट से लेके और टॉप वेरिएंट तक इंडिकेटर यहीं पे मिलते हैं। और यहाँ पे कुछ काम इसमें पियानो ब्लैक में भी दिया गया है। 90 डिग्री डोर एंगल मिलते हैं जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पे हमको 37 लीटर का फ्यूल कैपेसिटी वाला petrol टैंक मिल जाता है। अगर आप XMS वेरिएंट लेते हैं तो आपको यहाँ पर डीजल टैंक मिलेगा। CNG इसमें मिल जाती है, इसी वेरिएंट में XE वेरिएंट से मिलनी स्टार्ट हो जाती है। एक सवा लाख रुपए एक्स्ट्रा कॉस्ट करती है वो। और CNG भी जो फिल होती है वो यहीं से स्टार्ट हो जाती है। पीछे की लुक की बात करें तो काफ़ी एग्रेसिव लुक पीछे से भी दी गई है। ग्राउंड क्लियरेंस की साथ ही में बात कर लेते हैं तो एक सौ पैंसठ एम एम का इसमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है। थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर है इसमें, क्योंकि नेक्सॉन में भी भाई दो सौ नौ एम एम का दिया गया है, इसमें थोड़ा कम है यार। ग्राउंड क्लियरेंस की थोड़ी सी दिक्कत है, फ्रंट से ज़्यादा है। लेकिन फ्रंट से अगर मैं आपको ग्राउंड क्लियरेंस के साथ साथ ही बता दूँ तो नीचे की तरफ इसमें एक प्लास्टिक की ये दी गई है। अगर थोड़ी बहुत अड़ेगी तो आपको इससे पता लग जाएगी कि भाई हमारी गाड़ी अब ज़्यादा नहीं टच हो सकती इसकी वजह से। तो ये एक बहुत अच्छा काम क्या है, ग्राउंड क्लियरेंस बेशक से इसका कम दिया गया हो। टेल लाइट की बात करते हैं साथ ही में, तो यहाँ पे हमको इंडिकेटर और ब्रेक लाइट देखने के लिए मिलती है। टाटा का लोगो, ALTROZ की बैजिंग, नीचे दो पार्किंग सेंसर दिए गए हैं। ऊपर की तरफ बात करें तो हाई यहाँ पे स्पॉइलर में भी इसका एक हेड लैंप दिया गया है और यहाँ पर भी कुछ पियानो ब्लैक फिनिशिंग दी गई है। डिफोगर वगैरह इस वेरिएंट में हमको नहीं मिलते। गाड़ी को भाई अनलॉक करके और सबसे पहले डोर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे हमको O R V M fold fold unfold और एडजस्ट हम इलेक्ट्रिक कर सकते हैं। ये फंक्शन सिर्फ XM वेरिएंट से ही मिलना स्टार्ट होता है, XE में नहीं होता। पावर विंडो हमको चारों मिल जाती हैं, फ्रंट की सिर्फ XM XE में मिलती हैं और XM से हमको ये चारों मिलनी स्टार्ट हो जाती हैं। साथ ही में स्पीकर कंपनी फिटेड दिया गया है, इसी में टाटा का यहाँ पे बोतल होल्डर और अम्ब्रेला होल्डर दिया गया है ये, और 90 डिग्री एंगल से इसका डोर ओपन हो जाता है। अगर भाई लगाऊंगा तो बुलेट प्रूफ की तरह होता है। एनकैप ग्लोबिंग में 5 स्टार रेटेड है Tata ALTROZ. इधर की साइड बात कर लेते हैं, auto start idle stop start button मिलता है यहाँ से, मतलब न्यूट्रल करके अगर हैंड ब्रेक करके आपने गाड़ी खड़ी कर दी, क्लच रिलीज़ करके, तो आपकी गाड़ी ऑटोमेटिक से ऑफ हो जाएगी और जैसे ही क्लच पैडल को आप प्रेस करेंगे तो आपकी गाड़ी ऑटो रिस्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे एसी वेंट्स दिए गए हैं जो क्रोम फिनिशिंग के साथ हैं। इधर की साइड बात कर लेते हैं, चाबी कहाँ गई इसकी? अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो यहाँ पे हमको 8000 आरपीएम का एक मीटर मिलता है, बीच में एमआईडी मिल जाती है और इधर 220 की टॉप स्पीड। यहाँ पे कुछ वार्निंग साइंस आपको इसी में ही दिखाता रहेगा। सिटी, और यहाँ से अगर मैं बटन दबाऊंगा तो इको मोड लग जाएगा। सिटी और इको मोड के ऊपर आपको एक प्रॉपर वीडियो मिलेगी। यहाँ पे हम क्या-क्या चीज़ें देख सकते हैं, इंस्टेंट फ्यूल इफिशिएंसी देख सकते हैं, ट्रिप को रीसेट कर सकते हैं, नीचे टेम्परेचर दिया गया है, कूल एंड हाई, ऊपर फ्यूल का लेवल दिया गया है। जैसे ही मैं इस बटन को दबाता हूँ तो यहाँ पे एवरेज दिखा दिया 15.6 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज, 143 किलोमीटर अभी इसमें बाकी रेंज दिखा रहा है, जिसको हम डिस्टेंस टू एम्प्टी बोलते हैं। इधर की तरफ अब बात करूँ तो 20 डिग्री सेल्सियस का इसका भी टेम्परेचर है इंजन का, और फिर से ये एवरेज दिखाने लगा ट्रिप ए और ट्रिप बी के साथ। यहाँ पे बात करें तो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल सिर्फ हमको XM वेरिएंट से मिलने स्टार्ट होते हैं, XE वेरिएंट में आपको ये चीज़ें नहीं मिलेंगी। इधर वाइपर्स के कंट्रोल, इधर हेडलाइट का कंट्रोल, और ये हेडलाइट का लेवल है, आपको कितनी ऊंची और नीची आपको फ्रंट की हेडलाइट चाहिए। इधर की तरफ बात करें तो हमको कोई भी स्टीरियो नहीं मिलता, चारों दरवाज़ों में भाई ये बिल्कुल टाटा के ओरिजिनल स्पीकर मिल जाते हैं, लेकिन स्टीरियो नहीं मिलता। क्रोम की फिनिशिंग के साथ यहाँ पे एसी वेंट्स, हैजार्ड लैंप और नीचे जो कंट्रोल्स हैं ये बटन वाले मिलते हैं आपको एसी के, हीटर के भी। और नीचे की तरफ यूएसबी सॉकेट और ऑक्स का केबल नहीं मिलता, 12 वोल्ट की चार्जिंग मिल जाती है आपको। एडेप्टर लगा के आप इससे अपना मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हैं। और छोटा सा स्पेस हमको यहाँ पे भी दिया गया है, अपना छोटा मोटा भाई फ़ोन वगैरह वॉलेट वगैरह रखना हो तो यहाँ पे रख सकते हो। और इसमें एक लाइट भी दी गई है ब्लू कलर की। 5 स्पीड मैनुअल ट्रा-, ट्रांसमिशन के साथ आती है ये XM वेरिएंट, जिस इको सिटी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं ये बटन। कुछ स्पेस आपको यहाँ पे भी दिया गया है, दो ग्लास होल्डर दिए गए हैं, हैंड ब्रेक, और यहाँ पे भी आपको सिगरेट वगैरह का लाइटर आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। आर्म रेस्ट भी आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। जो मैं करोल बाग से ये सारी चीज़ें इसमें कराने वाला हूँ, आप वीडियो देखते रहना, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना चैनल को। अब बात करते हैं हम I R V M की। तो ऑटो डिमिंग वाला नहीं मिलता, ना ही एडजस्ट वाला मिलता है, इसमें सिर्फ नॉर्मल मिलता है, ये भी आपको चेंज कराना पड़ेगा। यहाँ पे हमको माइक दिया गया है और ये हेलोजन ही लाइट दी गई है, यहाँ से हम इसको बंद चालू कर सकते हैं। सनवाइज़र में हमको टिकट होल्डर मिल जाता है, कोई भी वैनिटी मिरर वगैरह नहीं मिलता दोनों में ही। ग्लव बॉक्स की बात करें तो यहाँ पे इस वाले बटन को जैसे ही हम दबाते हैं तो ऑटोमेटिक से नीचे की तरफ रिलीज हो जाता है और काफ़ी डीप है ये अंदर से देखने में भाई। यहाँ पे भी हम इसमें ग्लास वगैरह अपने रख सकते हैं, तो इसमें भी अच्छा खासा स्पेस टाटा ने दिया है। और साथ ही में जो कलर की कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है, जैसे यहाँ पे ब्लैक, ब्लैक और सिल्वर कलर के साथ यहाँ पे नीचे की तरफ बेज ट्रिपल कलर का इसमें कॉम्बिनेशन बनाया है। इंटीरियर में काफ़ी देखने में बहुत ही सुंदर है, कॉस्मेटिक डिज़ाइन इसके काफ़ी अट्रैक्टिव करते हैं भाई मन को। इसमें बात कर लेते हैं हम नीचे पैडल्स की, तो नॉर्मल पैडल्स मिलते हैं और उधर डेड पैडल भी हमको देखने के लिए मिलता है इस XM वेरिएंट में, नॉर्मल एक्सी में भी आता है ये। और XM में फिर क्या स्टार्ट हो जाता है आना भाई, हाइट एडजस्टेबल सीट। मेरी हाइट थोड़ी कम है, सो एग्जाम्पल के तौर पे हम समझ लेते हैं इस बात को। मुझे फ्रंट का जो व्यू है वो कम दिखता है, जो बोनेट है उसका व्यू। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको ऊपर की तरफ उठाऊंगा तो मेरी जो सीट की हाइट है वो ऊंची हो जाएगी भाई। जो इसका ये हेड स्पेस है वो भी काफ़ी अच्छा है, मेरी कहीं भी इसमें सर नहीं टकरा रहा। अब मुझे बोनेट का व्यू अच्छा दिखने लगा। अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो आप इसे नॉर्मल नीचे भी कर सकते हैं। एक्सी वेरिएंट में ये हमको नहीं मिलता। रिक्लाइन एंगल आप यहाँ से इसका सेट कर सकते हैं अपनी हाइट और ड्राइव के अकॉर्डिंग। अब मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग ये सीट मेरी बिल्कुल एडजस्ट है, मैं अभी इसको ड्राइव करके लाया हूँ। अब मैं चलता हूँ बैक वाली सीट पे, उस पर देखता हूँ मैं कंफर्टेबल बैठ पाता हूँ या फिर नहीं। यहाँ से हम इसका डोर ओपन कर सकते हैं। अभी भाई मैट वगैरह नहीं लगा इसमें, प्लीज़ कमेंट मत करना कि भाई नई गाड़ी का आपने क्या हाल कर रखा है। यही गाड़ी दिखाऊंगा मैं आपको कुछ वीडियो के बाद कि कैसी करवा दूंगा इसको मैं।
पीछे की तरफ काफ़ी स्पेस है, अंडर थाई सपोर्ट इसका काफ़ी अच्छा मिलता है, थोड़ा कम है लेकिन ठीक है। अगर आपको एक फैमिली कार चाहिए best with safety, NCAP globing में 5 स्टार रेटेड इसने अचीव करके ये गाड़ी आई है और काफ़ी अच्छा स्पेस और कंफर्टेबल ये गाड़ी है इसकी बैक सीट भी। अब बात करते हैं हम बूट स्पेस के बारे में। बटन दबाते ही इसका बूट हाइड्रोलिक से ऊपर चला जाता है। पार्सल ट्रे हमको XM वेरिएंट में मिलेंगी। बूट स्पेस काफ़ी है। नीचे की तरफ इसमें हमको स्पेयर व्हील भी दिया गया है। स्पेयर व्हील की अगर मैं बात करूं तो इसका जो साइज़ है वो आर फोर्टीन है। यहाँ पे इसमें एक सौ पैंसठ अस्सी आर फोर्टीन का साइज़ दिया गया है। अब मैं आपको साइड वाला टायर दिखाता हूँ जो मैंने आपको दिखाया था। इसमें साइज़ कितना दिया गया है, इसमें दिया गया है one eighty five sixty R sixteen का, यानी कि जो स्टील रिम है ये, इसका साइज 2 पॉइंट कम है इस स्पेयर व्हील के कंपैरिजन में। अगर हम बात करें, हम इस सीट को आगे भी बाई फोल्ड कर सकते हैं। कैसा लगा आपको Tata Altroz XM बिल्कुल स्टॉक कंडीशन में इन डेप्थ रिव्यू? आप प्लीज़ अपना सजेशन कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने Instagram पर फॉलो नहीं किया तो आपको Instagram हैंडल यहाँ पे दिख जाएगा, या Vishant dagar 1 आप Instagram पर जाकर सर्च कर सकते हैं और मुझे वहाँ पर जाकर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। सो फ्रेंड, फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।